इंकम टेक्स विभाग के सर्च ऑपरेशन में एक परिवार में शादी शुदा महिला के पास 500 ग्राम से जादा सोने की गहने हुए तो मुश्किल बढ़ सकती है नोट बंदी के बाद सरकार की नजर अब घरों में पड़े सोने पर है वही अब विभाहित महिलाओं के लिए लिमिट 2500 ग्राम है इसके अलावा परिवार के हर पुरुष सदस्य के लिए 100 ग्राम सोना रखने की लिमिट है और इसके अलावा अगर आपके पास गोल्ड का हिसाब किताब दे देते हैं तो आप अपने पास कितना भी गोल्ड रख सकते हैं और ये जब्त नहीं किया जाएगा यानि कि अगर आपने तैशुदा लिमिट से जादा गोल्ड आप रखते हैं और आपके पास इसका सबूत नहीं है तो आपकी मुश्किल बढ़ जाएगी हाला कि सरकार निस्साफ किया कि विरासत में मिली गोल्ड जूलरी पर टेक्स नहीं लगेगा आई टी अमेंडमेंट एक्ट में विरासत में मिले गहनों पर टेक्स का प्रावधान नहीं है नोट बंदी के बाद लोग 500 रेखजार उपए के पुराने नोटों से गोल की खरेदारी कर रहे थे आलोग हमारे समधाता इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं आलोग 500 रेखजार के नोट के बाद अब सोने पर भी सरकार की नजर है अगर देखें सरकार की तरफ से जो क्लारिफिकेशन आया है उसमें यही आया है कि कई जगा पर यह फ्वाज चल रही थी कि जो सरकार ने नया टैक्सेशन अमेंडमेंट बिल पास किया है उसमें सोने और गहने को घर में रखने का कोई कोई लिमिट तैकी गई है लेकिन सरकार ने यह क्लरिफाई किया है कि ऐसा कुछ भी नहीं है अगर आपने अपने टैक्सेबल इंकम से एगरिकल्चर इंकम से या लीगल इंकम से कोई भी सोना या फिर गोल्ड ज्वेलरी खरीदी है तो उस पर सरकार कुछ भी नहीं करेगी उस पर सरकार कोई restriction लगाने नहीं जा रही है लेकिन जो नियम सरकार ने बताये हैं कि search and seizure के दौरान यानि income tax act के तहट जो 1916 नमबर रूल है उसमें आयकर विभाग के तरब से अगर आपके घर में छापे मारी होती है काला धन पकड़ जाता है और उस दौरान अगर आपके घर में कुछ अकूत मात्रा में गोल्ड या गोल्ड ज्वेलरी पाई जाती है तो उसमें जो नियम है नियम यहीं है कि unmarried woman के लिए 500 ग्राम, unmarried woman के लिए 200 ग्राम और man के लिए 100 ग्राम को छोड़ कर बाकी सारे जो गोल्ड है वो उस पर tax लगाया जाएगा या फिर उसको यह माना जाएगा कि यह काला धन है तो कुल मिलाकर इस बात को लेकर clarification सरकार ने डाला है कि कोई आपके पास ancestral property है या फिर आपने कोई legal income से कोई भी गोल्ड खरीदा हो तो सरकार उसको कुछ भी नहीं करने जा रही है इसलिए घबराने की कोई जरूत नहीं है यह सिर्फ सायकर विभा की छापिमारी के दौरान अगर काला धन के दौरान सोहना पकड़ा जाता है उसके लिए इस नियम को उसने उल्लेखित किया है और यह नियम पुर